वैसे तो Supreme court में केसेस कई बार एक bench से दूसरे bench ट्रांसफर किए जाते हैं और ये जुडिशियल सिस्टम का एक पार्ट रहा है, लेकिन कई बार सेंट्रल गवर्नमेंट द्वारा जुडिशरी को टारगेट करते देखा गया है और खासकर तब जब मामला कॉलेजियम सिस्टम से जुड़ा हो। बीते दिनों कुछ ऐसे इंसिडेंट्स हमें देखने को मिले हैं जिसके कारण इन जुडिशियल प्रोसेस पर सवाल खड़े किए गए हैं और आज हम जिस मुद्दे को आपके सामने लेकर आए हैं वो Supreme court में केसेस की लिस्टिंग किए जाने से डेवलप हुआ है। इसके साथ ही बीते दिनों सीनियर लॉयर्स द्वारा लेटर के थ्रू मैटर को लिस्ट करने के इशू पर भी हम लोग आज बात करेंगे। बीते बुधवार को एडवोकेट Prashant Bhushan ने Supreme court रजिस्ट्री को एक लेटर के थ्रू अपनी शिकायत दर्ज कराई है। दरअसल एडवोकेट Prashant Bhushan का कंसर्न ये था कि दो लॉयर और एक जर्नलिस्ट के केस में मैटर Supreme court रजिस्ट्री द्वारा किसी और bench के सामने लिस्ट कर दिया गया था। इस केस को दूसरी bench के सामने लिस्ट किए जाने से एडवोकेट Prashant Bhushan काफी नाराज दिखे हैं और इसे Supreme court के लिस्टिंग रूल के ब्रीच में माना है। आपको बता दें कि दो लॉयर्स और एक जर्नलिस्ट के ऊपर चल रहे केस की सुनवाई को जस्टिस बेला एम त्रिवेदी की bench के सामने लिस्ट कर दिया गया और इससे पहले ये case Chief Justice of India D Y Chandrachud की bench के सामने सुना गया था। तो आप अंदाजा लगा सकते हैं कि Prashant Bhushan इतने नाराज क्यों दिखे हैं। दरअसल बात नवंबर 2021 की है जब CJI D Y Chandrachud justice हुआ करते थे और त्रिपुरा में फैली हिंसा के सिलसिले में सोशल मीडिया पर किए पोस्ट और इस दौरान किए गए काम में यूएपीए सेक्शन के तहत बुक किए जाने पर पिटिशनर को बेल ग्रांट कर दी गई थी। इसके साथ कोर्ट ने उस पिटिशन पर त्रिपुरा स्टेट और सेंट्रल गवर्नमेंट को नोटिस जारी किया था, जिसमें मामले को रद्द करने की मांग के अलावा यूएपीए की सेक्शन 2 सबसेक्शन 1 ओ के दायरे को चुनौती दी गई थी, जो कि गैर कानूनी गतिविधि को डिफाइन करती है। इसके आगे Bhushan ने Supreme court रजिस्ट्री को लिखे अपने लेटर में बताया कि Chief Justice of India D Y Chandrachud की अगुवाई वाली bench ने उसके बाद भी मामले में ऑर्डर पास किए थे। However, after other pleas assailing provisions of the UAPA were listed before a bench of Justices Aniruddha Bose and Trivedi, the junior जज on the bench. The Tripura case was also placed before them. Advocate Bhushan का दावा था कि ऐसे करना new scheme for automated listing of cases की क्लॉज 15 का वायलेशन है। और तो और 31 अक्टूबर 2023 को दिए गए एक ऑर्डर के द्वारा जस्टिस बेला एम त्रिवेदी और जस्टिस बोस की bench ने इस मैटर को अप्रोप्रिएट bench के सामने लिस्ट करने की बात कही थी और इसके बावजूद भी ये मैटर Supreme court रजिस्ट्री द्वारा वापस उन्हें लिस्ट कर दिया गया, बजाय कि वो सीजेआई डीवाई चंद्रचूड़ के सामने लिस्टेड है। अपने लेटर में Prashant Bhushan ने सीनियर जजेस के अवेलेबल होने के बावजूद भी प्यूजाइन जज के सामने मैटर को लिस्ट किए जाने पर अपनी नाराजगी को भी पेश किया था। पिटिशनर के मैटर को जस्टिस बेला एम त्रिवेदी और जस्टिस बोस की bench के सामने लिस्ट की प्रायर नोटिस के भेजे जाने की बात पर भी Prashant Bhushan ने सवाल खड़े किए और कहा कि अगर ऐसा नहीं हुआ है तो the petitioners would be constrained to avail appropriate legal remedies. हालांकि Supreme court रजिस्ट्रार से Bhushan ने रिक्वेस्ट की है अपने लेटर के थ्रू की इसको 10 जनवरी को होने वाली अगली सुनवाई से पहले लिस्टिंग के मैटर को करेक्ट किया जाए। Prashant Bhushan के लेटर लिखे जाने वाली बात से पहले भी हमने देखा था Senior Advocate Dave ने भी CJI D Y Chandrachud को ओपन लेटर के थ्रू केसेस को ट्रांसफर किए जाने की बात पर ऐतराज जताया था। दरअसल सीनियर लॉयर Dushyant Dave ने बीते दिनों सीजेआई D Y Chandrachud को अपने ओपन लेटर के थ्रू सेंसिटिव केसेस के मैटर को एग्जिस्टिंग bench के सामने से डिलिस्ट करते हुए इसे दूसरी bench के सामने लिस्ट करने पर अपनी चिंता जताई थी। दवे ने अपने ओपन लेटर में सीजेआई से रखी उम्मीदों पर खड़ा नहीं उतरने की भी बात कही थी। बार बार सीजेआई चंद्रचूड़ से पर्सनली मिलने के लिए अपॉइंटमेंट लेने के बावजूद भी दवे और कई सीनियर लॉयर को मिलने का मौका नहीं दिया गया। एडवोकेट ऑन रिकॉर्ड ने कई बार supreme court रजिस्ट्रार को भी अपनी ग्रीवांसेस के एड्रेसल के लिए कहा, बट उनके द्वारा ये इश्यू को कभी सुना नहीं गया। आपको बता दें कि 2017 हैंडबुक ऑफ supreme court के अनुसार केसेस को सीनियर जजेस द्वारा ही रिटेन किया जाएगा, जिनके सामने ये सबसे पहले केस लिस्ट किया जाता है या फिर जो सिमिलर केसेस के मैटर को हियर कर रहे थे। इसी बात के वायलेशन का जिक्र सीनियर लॉयर दवे ने सीजेआई D Y Chandrachud को अपने ओपन लेटर में कहा था। वहीं ये भी कहा जा रहा है कि आठ पॉलिटिकली सेंसिटिव मैटर को जस्टिस बेला एम त्रिवेदी के bench के सामने लिस्ट किया गया है। ऐसा करना 2017 हैंडबुक ऑफ supreme court के अनुसार एक रूल वायलेशन है। The alleged eight politically sensitive cases are Umar Khalid's bail plea, petitions challenging UAPA provisions, Tamil Nadu government's investigation against former CM, FIR quashing petition by former CM of Andhra Chandrababu Naidu, jailed DMK Minister Senthil Balaji's medical bail plea, Andhra CID's challenge against grant of regular bail to Chandrababu Naidu, bail plea of Bhima Koregaon accused Mahesh Rawat, CBI's investigation against Deputy CM of Karnataka DK Shivakumar. Dave ने अपने ओपन लेटर में जस्टिस एस के कौल के सामने से एक लिस्टेड केस के डिलीट किए जाने का भी जिक्र किया था। दरअसल जस्टिस एस के कौल के सामने एक जुडिशियल अपॉइंटमेंट का केस लिस्ट किया गया था, पर उसे फॉरन लिस्ट से डिलीट कर दिया गया। जब इस बात पर जस्टिस कौल से सवाल किया गया तो उन्होंने कहा he did not have a role to play in the deletion. However, he hinted that the CJI might be aware of the deletion and suggested that certain matters are better left unsaid. एक और जहां सीनियर लॉयर ओपन लेटर के थ्रू अपनी ग्रीवेंसेस को एड्रेस किए जाने की रिक्वेस्ट कर रहे हैं, वहीं supreme court बार एसोसिएशन के प्रेसिडेंट आदेश सी अग्रवाल द्वारा सीजेआई को एक लेटर लिखते हुए इन सभी सीनियर लॉयर के ओपन लेटर को अपोज करने की बात सामने रखी गई है। Supreme court बार एसोसिएशन के प्रेसिडेंट का मानना है कि ऐसे लेटर को जो इमेजिनरी अक्यूजेशन के इशारे पर बेबुनियाद और काल्पनिक आरोप लगाते हैं, उन्हें नजरअंदाज किया जाना चाहिए। Supreme Court Bar Association President Adish C Agrawal said the assignment of cases is not open to question on the judicial or the administrative side, and as a corollary, it is neither required to be by way of a speaking order nor is it required to be justified by responding to any person calling it into question. The writing of such letters is therefore malicious and calculated to embarrass the administration. The time has come where one should put an end to the practice of writing of such letters. इसके अलावा supreme court बार एसोसिएशन के प्रेसिडेंट ने Chief Justice of India D Y Chandrachud की जमकर तारीफ की और कहा कि वो अपना काम अच्छे से कर रहे हैं। साथ ही यंग एडवोकेट को केसेस आर्ग्यू करने के लिए कॉन्फिडेंस भी देते रहते हैं। ये केसेस को ट्रांसफर किए जाने के मुद्दे पर supreme court क्या कुछ एक्शन लेती है, आगे देखने वाली बात होगी। Until then, keep following Law Chakra.